हेलो, नमस्कार, जय हिंद, सत श्री अकाल। मेरा नाम है लोकेश सिंह और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है ScoreBetter के यूट्यूब चैनल पर। और आज का जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, top startup ऑफ इंडिया को लेकर हम लोग बात करेंगे। और आज जो टॉपिक है वो इंडिया के startup ecosystem को लेकर है। बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है ये। इस तरीके के करंट अफेयर के जो टॉपिक होते हैं ना, बहुत ज़्यादा डिस्कशन में आते हैं और इन सबको, इस पूरे टॉपिक को हम लोग जानेंगे और इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस आते हैं, जितनी भी चीज़ें आती हैं, उन सब के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे बहुत अच्छे से, बड़े प्यारे तरीके से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। पर उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस तरीके के और वीडियो के लिए आपको थोड़ा सा हमें प्रोत्साहित करना पड़ेगा और उसके लिए आपको हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करना पड़ेगा, आपको प्लीज वीडियो को लाइक करना पड़ेगा। तो इट्स अ हम्बल रिक्वेस्ट, क्योंकि जितने लोग वीडियो देखते हैं ना, उसमें से केवल और केवल एक दो परसेंट लोग ही हैं जो वीडियो को सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो देखने के बाद चैनल को और लाइक करते हैं। तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे द्वारा की गई मेहनत को थोड़ा सा प्रोत्साहन आप लोग प्लीज जरूर दीजिए, ताकि मुझे भी एक एनर्जी मिले कि हाँ यार चलो बच्चों ने पसंद किया है तो हम लोग अब और कुछ नया करेंगे और कुछ नया करेंगे। तो फाइनली आज जानेंगे क्या होते हैं startup, क्या है unicorn, किस तरीके से बनते हैं, ये सारी चीजें, और क्यों अभी प्रेजेंट में इंडिया के जो स्टार्टअप्स हैं उनमें पैसा इन्वेस्टमेंट इतना कम हो रहा है। भले ही हम लोग shark tank इंडिया देख रहे हैं, पर यहां जानेंगे क्या समस्या चल रही है इस वक्त हमारे साथ। ठीक है, तो ये सारी चीजें जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए और देखिए आज की वीडियो में क्या है खास। बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का टॉपिक है। तो सबसे पहले तो आरबीआई के द्वारा यहां पर एक रिपोर्ट रिलीज की गई है और इस रिपोर्ट में यहां पर एक बहुत ही अच्छे तरीके से आरबीआई ने बताया है कि भैया देखो, अभी जो प्रेजेंट ईयर है इसमें, मतलब 2022 जो हमारा बीता है, उसमें प्रेजेंट ईयर से मतलब है 2022 जो हमारा बीत गया है, ठीक है, उसमें जो हमारा startup ecosystem है उसमें जो फंडिंग आती थी, जो इन्वेस्टमेंट आती थी, ठीक है, वो इन्वेस्टमेंट क्या हो गई है, कम हो गई है। और कितनी कम हुई है, अराउंड 33% कम हुई है। कितनी कम हुई है, 33% कम हुई है। इतना बड़ा मैसिव स्लो डाउन या इतना बड़ा मैसिवली ड्रॉप बहुत ज्यादा बड़ी बात है अपने आप में अगर मैं कहूं, ठीक है। अब ये चीज हुई क्यों, क्या ये कारण था, कैसे हुआ है, क्या आगे हम लोग इसको सुधार सकते हैं, ये सारी चीजें आज हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे, इन सबको हम लोग यहाँ पर जानेंगे, ठीक है। तो फाइनली हमारा इस जो इंडिया का जो startup ecosystem है वो बहुत तेजी से बूस्ट अप कर रहा है, बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है, ठीक है, नो डाउट हम लोग बहुत अच्छे तरीके से इंप्रूव कर रहे हैं और ये काबिल तारीफ है। वर्ल्ड की इस वक्त इंडिया अगर unicorn की बात की जाए तो उसमें भी थर्ड नंबर पर है, और अगर बात की जाए startup ecosystem को लेकर तो उसमें भी थर्ड नंबर पर आता है, after the USA and China. हमारे बाद फिर आता है Israel, sorry UK and Israel आते हैं। तो 2021 से 2022 में जो अंतर आया है वो अराउंड 33% का अंतर है। अब ये हुआ क्यों है, क्योंकि अगर हम लोग बात करें 2019 के लास्ट में हम लोगों ने देखा कि कोविड आ गया था, ठीक है। कोविड का इंपैक्ट क्या पड़ा, ठीक है, कोविड का इंपैक्ट क्या पड़ा? कोविड का इंपैक्ट ये पड़ा कि कोविड की वजह से काफी सारी जो कंपनीज थी वो ऑनलाइन चली गई। ठीक है, हम लोग यहाँ पे अभी एडटेक की भी बात करेंगे, अपना ये जो एजुकेशन ऑनलाइन एजुकेशन वाला सिस्टम है इसको लेकर भी बात करेंगे, क्या इसके मैसिव ड्रॉबैक हैं, क्या आज के टाइम पर समस्या देखने को मिल रही है, क्या आजकल चल रहा है, ये सारी चीजें। मैं टीचर हूं पर मैं फिर भी ब्लंटली सारी चीजें सच बोलूंगा आपके सामने ताकि आपको लगे, ठीक है। और ऐसा ये कुछ विवादित नहीं है पर ये सच है जो हम लोगों को दिखता है, पर हम लोग आंख बंद कर लेते हैं कहीं काफी जगह पर। इन सब के बारे में यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। अच्छा, अब जरा जान लेते हैं क्या क्या चीजें हैं यहाँ पर। तो कोविड आया, कोविड में क्या हुआ कि अब अपने को पता है कि सारी चीजें ऑनलाइन हो गई, ऑनलाइन हो गई तो हम लोगों ने ऑनलाइन डिलीवरी करवानी शुरू कर दी, ऑनलाइन चीजें मंगवानी शुरू कर दी, ठीक है, सारी चीजें ऑनलाइन हो गई, कोचिंग्स ऑनलाइन हो गई। अब जब सब कुछ ऑनलाइन चला गया तो लोगों को दिखा कि आगे जो फ्यूचर है ना वो ऑनलाइन ही है, क्योंकि एक महीना हो गया, दो महीने हो गए, तीन महीने हो गए, लॉकडाउन खुला ही नहीं। हमको लगा अब तो भाई फ्यूचर ऑनलाइन ही है, अब हमें सब कुछ ऑनलाइन करना पड़ेगा, हम लोग इस तरीके से एक जगह जमा नहीं हो सकते कोविड की वजह से। तो मैसिव बूस्ट मिला इन स्टार्टअप्स को, और इतना मैसिव बूस्ट मिला इन स्टार्टअप्स को कि इसमें फंडिंग बहुत ज्यादा आ गई, इतनी फंडिंग आ गई, और फिर हर एक स्टार्टअप ने क्या किया, बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट देना शुरू कर दिया, लोगों को अपने पास इकट्ठा करना शुरू कर दिया कि भैया हमारे लिए काम करो, हमारे लिए काम करो, बहुत सारा कैश बर्न कर दिया। एंड उसके तुरंत बाद, उसके तुरंत बाद अचानक से क्या हुआ, धीरे धीरे जैसे जैसे मार्केट ओपन हुई, लोग बाहर निकलना शुरू कर दिए, लोगों ने कोचिंग जाना शुरू कर दिया, लोगों ने मार्केट में जाना शुरू कर दिया, मॉल्स में जाना शुरू कर दिया, वापस से ड्रॉप आ गया। अब ये जो ड्रॉप आया ना, तो इससे कई सारे इन्वेस्टर्स को लगा यार हमें नुकसान तो हुआ है, हम लोगों ने इनमें इतना पैसा इन्वेस्ट किया पर उतना रिटर्न नहीं आ पाया, कहीं ना कहीं इस कंपनी की वजह से हमें क्या हुआ है, मैसिवली लॉस हो रहा है। अब ये सारी चीजें हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, पर उससे पहले जरा हम लोग जान लेते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया इंडिया थर्ड नंबर पर आता है जब हम लोग बात करते हैं यूनिकॉर्न्स को लेकर, जब हम लोग बात करते हैं स्टार्टअप्स को लेकर, ठीक है। अब ये वो मैप है, सॉरी ये वो ग्राफ है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। 2011 में हमारे पास कितनी फंड आता था और आज के टाइम पर आप देखो हमारा इन्वेस्टमेंट क्या है, अराउंड 40.8% हमारे पास इन्वेस्टमेंट हो रहा था 2021 के में, और 2022 में ये घटकर 23.9 हो चुका है, ठीक है। बहुत ज्यादा मैसिव ड्रॉबैक आया, ठीक है। अब यहां पर जरा अच्छे से मैं आपको समझाना चाहता हूं। देखो आप लोग स्टूडेंट हो, अपन आपको स्टूडेंट वाली भाषा में ही समझाते हैं, एडटेक का एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। अब एडटेक में मैं किसी कंपनी का नाम नहीं लिखूंगा, मैं यहाँ पर सिर्फ आपको एग्जाम्पल ए बी सी डी करके बता रहा हूं। तो एक कंपनी है ए, एक कंपनी है बी, एक कंपनी है सी। एक कंपनी ने टीचर्स को हायर किया, ठीक है, एक टीचर को हायर किया और उस टीचर को बोला कि मैं आपको क्या दूंगा, सेवेंटी थाउजेंड सैलरी दूंगा, सेवेंटी की सैलरी, सेवेंटी थाउजेंड सैलरी मैं आपको दूंगा, ठीक है। अब टीचर यहां पर दूसरी कंपनी आई, इसको फंडिंग मिल गई, इसने क्या किया, यार टीचर तो मुझे भी चाहिए, तो मेरे पास बच्चे कैसे आएंगे, मैं अगर कोई नॉर्मल टीचर को ले लूँ तो मेरे पास बच्चा नहीं आएगा, मैं एक काम करता हूँ, मैं सबसे फेमस टीचर को उठाता हूँ। अब इसने देखा सबसे फेमस टीचर ये वाला है, इसने पूछा, इस टीचर से बात की कि भाई बता कितने में करेगा काम। टीचर ने बोला जी मैं तो देखो सत्तर में करता हूँ, आप कितने में करोगे। इसने बोला ठीक है सत्तर मेरे हैं, मैं तुझे डेढ़ लाख रुपए दूंगा। मैं कितने दूंगा तुझे, डेढ़ लाख रुपए दूंगा, फाइव पॉइंट फाइव लाख रुपीज दूंगा, वन पॉइंट फाइव लाख रुपीज दूंगा, ठीक है। अब ऐसे में क्या हुआ कि ये टीचर चला गया इस तरफ, बी कंपनी में चला गया। अब जैसी बी कंपनी में गया तो बी कंपनी में बच्चे चले जाएंगे, पर सारे बच्चे तो नहीं जाएंगे ना। ये चीज कंपनियों ने नहीं सोची, ये चीज टीचरों ने भी नहीं सोची, और ये सच में गलत है। मैं टीचरों का यहाँ पर जरूर बोलता हूँ कि भैया जिस बच्चे ने तुम्हारा लिए एडमिशन ले लिया ए में, वो क्यों तुम्हारे बी में एडमिशन लेगा, नहीं ले सकता ना बी में एडमिशन। जिसने बच्चे ने पहले ही दस हजार आठ हजार रुपए अपने खर्च कर दिए तुम्हारे लिए एक नंबर की क्लासेस के लिए, वो बी कंपनी की क्लासेस के लिए क्यों जाएगा तुम्हारे पास, नहीं जाएगा ना। यहाँ पे उसका डेढ़ लाख रुपया टीचर चला गया, अब टीचर का फीडबैक नहीं आ रहा। ऐसे में क्या हुआ कि यहाँ पर एक और कंपनी आ गई सी, इसने देखा सबसे फेमस टीचर कौन, अच्छा ये वाला टीचर है, इसकी चर्चा हो रही थी, तो एक काम करता हूँ मैं इसको ऑफर कर देता हूँ, भाई कितने में है, डेढ़ लाख में, अच्छा ठीक है मैं तो तीन लाख रुपए दूंगा, आ जा हमारे पास। अब टीचर क्या हुआ, मुंह उठाकर यहाँ चला गया। और ये सच में गलत है, ये सच में गलत है, ठीक है। अब यहां पर जब टीचर चला गया, अब तीन लाख रुपए अगर टीचर महीने की सैलरी लेगा तो भाई सीधी सीधी सी बात है, तीन लाख रुपए अगर महीने की सैलरी लेगा तो तीन लाख रुपए का रेवेन्यू भी तो उसे देना पड़ेगा कि मैं अपनी सैलरी निकालने के लिए उतना पैसा भी दूंगा। भाई आप किसी कंपनी में काम करते हो, कहीं पर काम करते हो, आपको वहां पे सैलरी मिल रही है पचास हजार रुपए, तो आप पचास हजार का काम भी तो करके दोगे कंपनी को। और कंपनी ने आपको तीन लाख में लिया और आपने तीन लाख का रेवेन्यू भी जनरेट नहीं किया तो कंपनी तो आपसे बोलेगी ना कि भाई ये क्या कर रहे हो। फिर उसके बाद क्या किया, कम इन लोगों को अनएम्प्लॉयड कर दिया, निकाल दिया गया बाहर। और ये कई सारी कंपनीज है जिन्होंने बहुत सारे टीचर्स को बाहर निकाल दिया था। ले ऑफ आपने सुना होगा, बहुत सारा ले ऑफ सुना होगा। और ये केवल एक कंपनी का नहीं है, ये हर एक कंपनी में है, ठीक है। अभी आप लोगों ने गो मैकेनिक करके नाम, कंपनी का नाम सुना होगा। गो मैकेनिक के साथ भी सेम ये कंडीशन थी, उन्होंने अपने फंड्स में कुछ गड़-, गड़बड़ करके दिखा दी, और जैसी वो गड़बड़ की तुरंत ही यहां पर क्या हो गया, पंगा खड़ा हो गया। और उसके बाद उन्होंने बहुत सारे इंप्लॉइज को अपने हटा दिया और कुछ इंप्लॉइज को बोल दिया कि आप लोग तीन महीने फ्री काम करो हमारे लिए।
सोचो, क्या तीन महीने कोई भी बंदा फ्री में काम करेगा क्या? नो डाउट कंपनी से कमा रहा है तो इसका मतलब ये थोड़ी कि वो फ्री में काम करेगा, ठीक है। आप इस चीज को समझो। तो ये बहुत ज्यादा बड़ा ब्लंडर था या हमारे जो startup थे उन्होंने अपने आप को, और यहां पर अब चलो ये तो हुआ सो हुआ, अब इसमें इन्होंने एक और ब्लंडर कर दिया। वो क्या ब्लंडर किया? वो किया फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं आज के टाइम पर मामा अर्थ का। मामा अर्थ आप लोग सुन रहे होगे आईपीओ लेकर आ रहा है अपना, है ना, कहीं से फंडिंग नहीं मिल रही तो उन्होंने क्या किया, आईपीओ जनरेट करना शुरू कर दिया। मामा अर्थ ने इस बार पहली बार चौदह करोड़ रुपीस का प्रॉफिट जनरेट किया। पर ये चौदह करोड़ का प्रॉफिट जो जनरेट किया है, इसके पीछे कई मतलब पांच सौ करोड़ के आसपास का लॉस भी जनरेट कर रखा है। तो चौदह करोड़ का प्रॉफिट जनरेट करके क्या फायदा हुआ, सोचो, ठीक है। अब हुआ क्या कि शिल्पा शेट्टी जी ने, मान लो मैं एक एग्जांपल लेता हूं कि शिल्पा शेट्टी ने वहां पर मामा अर्थ में अपना इन्वेस्टमेंट कर रखा है, ठीक है। तो मामा अर्थ में उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखा है अपना। अब शिल्पा शेट्टी ने कितना डाल रखा है, सेवेंटी फाइव करोड़ रुपीस डाल रखे हैं अपने मामा अर्थ में। अभी जो सेवेंटी फाइव करोड़ रुपीस हैं तो वो नो डाउट वो जब भी निकालेंगी, जो वो बोलेंगी भाई मेरा पैसा मुझे वापस करो, तो वो केवल सेवेंटी फाइव करोड़ रुपीस थोड़ी लेंगी, वो हमेशा ज्यादा लेने चाहेंगी ना कि भाई ज्यादा करो। अब वो ज्यादा कैसे होगा? अब जितने लोगों ने मामा अर्थ में अपना इन्वेस्टमेंट कर रखा है वो सब चाहते हैं हमारा पैसा डबल हो जाए। तो ऐसे में क्या किया, मामा अर्थ ने अपना आईपीओ लेकर आई, और आईपीओ क्या हजार, कई हजार करोड़, पच्चीस हजार, चौबीस हजार करोड़ रुपीस की कंपनी दिखाकर वो आईपीओ लेकर आना चाहते हैं। अब ऐसे में जब आईपीओ आएगा ना मामा अर्थ का, तो क्या होगा, जो पेटीएम के साथ हुआ, जो जोमेटो के साथ हुआ, आईपीओ आया बहुत जबरदस्त, पंद्रह सौ रुपए का, एक सौ पचास रुपए का आईपीओ आया था जोमेटो का, पंद्रह सौ रुपए के आसपास का आईपीओ आया था किसका, पेटीएम का। एंड सडनली दो दिन तीन दिन के बाद ही धड़ाम से नीचे आना शुरू हो गए, है ना। आईपीओ शुरू हुआ इतने बड़े उस पर, सेम वही मामा अर्थ पर कई हजार करोड़ की कंपनी दिखाकर वहां पे क्या आईपीओ लाने की बात हो रही है, पर जैसे ही आईपीओ आएगा पता चलेगा बहुत बड़े लेवल पर आया और सडनली धड़ाम से नीचे गिर पड़ेगा। तो उससे क्या होगा, एक्चुअल में तो उन इन्वेस्टर्स का उनका नुकसान होगा ना, जो बेचारे इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो बेचारे छोटे छोटे मतलब लोग हैं, जैसे आप जैसे मेरे जैसे जो लोग हैं, जो अपने छोटे छोटे अकाउंट से क्या कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि चलो ठीक है इसका अगर खरीद लेते हैं तो आगे चलकर फ्यूचर में कुछ हो सकता है, और क्या पता शेयर मार्केट में पूरा पैसा ही डूब जाए, वो कंपनी बंद हो जाए, तब क्या करोगे। तो ये एक सबसे बड़ा डिजास्टर साबित हुआ। तो इसीलिए कहीं ना कहीं कई सारे इन्वेस्टर्स को, कई सारे लोगों को ये चीज लगा, कई सारी कंपनियों को लगा कि यार ये जो अभी इंडिया का जो startup सिस्टम है ये एक डर्टी गेम में, डर्टी startup ecosystem में कन्वर्ट होता जा रहा है। हर कोई अपना startup लेकर आ रहा है और अपने एग्जिट का प्लानिंग करके आ रहा है कि मैं शुरू करूंगा, इतने करोड़ में बेच दूंगा एंड फिर एग्जिट कर जाऊंगा। तो ये जो तरीका ये क्या है, बहुत ज्यादा गलत है, ठीक है। उस चीज को यहाँ पे कई सारी कंपनीज ने आइडेंटिफाई किया और उसी के बाद यहाँ पे क्या हुआ, ये धीरे धीरे स्लो डाउन होना शुरू हुआ और अचानक से हमको यहाँ पर क्या हुआ, एक बहुत ज्यादा बड़ा चेंज देखने को मिला कि 40.8 से 23.9 हो गया सडनली है, ठीक है। मैंने एडटेक वाला एग्जांपल आपको इसलिए दिया क्योंकि कोचिंग्स आपको लोग ऑनलाइन लेते ही हो किसी ना किसी जगह से, इसीलिए मैं प्रेफर करता हूँ कि मैं यूट्यूब पर सब कुछ फ्री पढ़ाऊँ, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं कि startup कंपनीज होती क्या हैं। तो यहाँ पर अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो startup कंपनीज उन कंपनीज को कहते हैं जो कि रिसेंटली टेन इयर्स में ही क्या हुई हैं, सेटअप हुई हैं या एग्जिस्टेंस में आई हैं, और उनका जो अपना टर्नओवर है वो सौ करोड़ से कम है। सौ करोड़ मतलब बोला जाए तो क्या, अराउंड वन बिलियन, ठीक है, ध्यान रखिएगा वन बिलियन। तो एक बिलियन से कम अगर कोई कंपनी है तो उसको हम लोग startup की श्रेणी में रखते हैं, और दस साल से कम का अगर टाइम हुआ है उसे एस्टेब्लिश हुए है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें unicorn क्या होते हैं, तो unicorn ये भी समझ लो, ये भी आपके लिए जरूरी है। unicorn क्या होता है, तो ऐसी कंपनी जिसमें का जो अपना टर्नओवर है, जिसका जो अपना कैपिटलाइजेशन है, ठीक है, जिसका जो अपना कंप्लीट एक स्ट्रक्चर है, वो क्या अराउंड हंड्रेड करोड़ रुपीस का हो गया। कितना, हंड्रेड करोड़ रुपीस का हो गया, हंड्रेड सी आर का हो चुका है। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, unicorn बोलेंगे, ठीक है। तो unicorn अभी जो आपने घोड़े का इमेज देखा था, एक सींग वाला घोड़ा, एक यूनिक फीचर है, ठीक है, एक यूनिक अपने आप को अलग दिखा रहा है सब में, ठीक है। तो अभी तक इंडिया में अराउंड 107 startup ऐसे हैं जिनको unicorn की श्रेणी में रखा गया है, और इनमें से कई तो ऐसे हैं जो मैसिव लॉस में चल रहे हैं। अभी मैं अगर आपसे बात करूं, shark tank इंडिया आप लोग देख रहे होगे इस वक्त, ठीक है, shark tank India season two चल रहा है और बहुत अच्छा प्रोग्राम है, मैं क्या चाहता हूं हर एक बच्चे को वो देखना चाहिए। अब वहां पर कई सारी कंपनीज के प्रमोटर्स या कई सारी कंपनीज के शार्क बैठे हुए हैं, ठीक है, शुगर कॉस्मेटिक, ठीक है, बोट, शादी डॉट कॉम, ठीक है, कार देखो और लेंस कार्ट, ठीक है, मामा अर्थ। अब ये सब जो बैठे हुए हैं ना, अगर मैं आपको सच बताऊं तो बोट को केवल, किसको, बोट कंपनी को छोड़कर बाकी सबके सब शार्क लॉस में, अपनी कंपनी को लॉस में रन कर रहे हैं। पता है आपको ये बात? नहीं पता होगी। सोचो ये लोग अपनी कंपनी को लॉस में रन कर रहे हैं, पर वहां पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं दूसरी कंपनीज में, है ना। कितना अजीब सा लग रहा है ना कि ऐसे लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं जो खुद प्रॉफिट नहीं कमा रहे। तो नो डाउट जब कोई कंपनी स्टैब्लिश होती है और उसमें बहुत सारा इन्वेस्टमेंट लगता है, वो अपने बहुत सारे प्रमोशंस करती है। अब वो प्रमोशन कैसे होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट लोगों के थ्रू। जैसे अभी बायजूस ने मैसी को ले लिया, अब मैसी को लिया, उसकी जगह कई लोगों ने क्रिटिसाइज किया, यार इतने करोड़ रुपए लगाकर आपने मैसी को एक्वायर किया, आप मैसी की जगह इससे अच्छा तो लोगों को अच्छे से काम करवाते, लोगों को सैलरी देते, और शायद इतने में तो उनकी पूरी एक दो साल के, एक साल की पूरी सैलरी थी पूरे एम्प्लॉयज की। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा डिजास्टर है, ठीक है, कि आप कैश बर्न करना कहते हैं इसको, एक startup लैंग्वेज में बोलता है कैश बर्न करना, कि आप क्या लोगों तक पहुंचने के लिए, अपनी कंपनी को प्रमोट करने के लिए क्या कर रहे हो, कैश बर्न कर रहे हो गलत तरीके से, ठीक है, लोगों को प्रमोट करने के लिए या इन्फ्लुएंस करने के लिए, ठीक है। तो ये चीज I hope आपको समझ में आ गई होगी। तो इस तरह की जो कंपनियां होती हैं ये डिफरेंट डिफरेंट, आपको पता ही चल गया हंड्रेड करोड़ रुपीज का, ये डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में होती है, फिनटेक कैटेगरी में होती है, एडटेक होते हैं, B to B and B to C कंपनियां होती है। बी टू बी मतलब बिजनेस टू बिजनेस जो ऑपरेट करती हैं, और एक B to C business to consumer जो आपके साथ ऑपरेट करती हैं, ठीक है।
प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाई, अपन फ्री में पढ़ा रहे हैं, अपन आपसे कोई पैसा नहीं ले रहे यूट्यूब पर, ठीक है। तो startup and unicorns in India की बात करें तो startup ecosystem जो है इंडिया में नया नया ही शुरू हुआ है और बहुत तेजी से आगे जा रहा है। इस वक्त यूएसए और चाइना को हम लोगों ने बहुत तेजी से पीछे छोड़ा है और आने वाले जो डेकेड है वो ऑलमोस्ट इंडिया के नाम पर ही है। हम लोग बहुत जल्दी ही चाइना को पीछे करेंगे और दूसरे नंबर पर आ जाएंगे। अराउंड इसका भी जो टारगेट है वो 2025 तक का है, ये इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि 2016-17 में जो startup थे वो टू, सॉरी, सेवन थर्टी थ्री थे और अब 2021-22 में जो स्टार्टअप्स हैं वो 1400 है। और आपको एक मजेदार बात बताता हूं, यहाँ पर हम लोग अभी आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे थे और 15 अगस्त के टाइम पर अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा इस चीज को अनाउंस किया गया था कि इस वक्त इंडिया में जो रजिस्टर्ड startup हैं वो 75,000 के आसपास हैं। एग्जैक्टली, बहुत अजीब बात है, 75,000 रजिस्टर्ड हुए हैं। अब इतने में से कितने चलेंगे कितने नहीं चलेंगे वो बात अलग है, बट जो नंबर आया है रजिस्टर्ड स्टार्टअप्स का वो 75,000, वो कोई मुश्किल नहीं है। आप startup इंडिया की वेबसाइट पे जाइए, वहां पे अपनी सारी डिटेल सबमिट कीजिए, कंपनी की डिटेल, अपना जीएसटी टिन डालिए, आप भी startup अपना डाल सकते हैं, ठीक है। बट उसको रन करना, उसको प्रॉपरली चलाना, गवर्नमेंट के साथ प्रॉपर कंट्रीब्यूट करना, ये वो स्टार्टअप्स हैं जिनको खुद गवर्नमेंट खुद मतलब देख रही है, उनको आइडेंटिफाई कर रही है, उनकी एक्टिविटीज को देख रही है, ठीक है। तो इस चीज का आप लोग ध्यान रखिएगा। इस वक्त प्रेजेंट में जैसा कि मैंने आपको बताया इंडिया में अराउंड 107 यूनिकॉर्न्स हैं, ठीक है। सितंबर 2022 तक की रिपोर्ट थी। ये सारी जो डेटा होता है ये हर कोई अपना अलग अलग बताता है। कुछ लोग होता है कि फंडिंग मिलने के बाद ही किसी को unicorn बोल देते हैं, और कुछ लोग ये होते हैं जब वो उसका अपना खुद का कैपिटलाइजेशन, जो बूट स्टेप होता है, जो खुद से अपने आप को शुरू करते हैं, जब उनका खुद का अपना कैपिटलाइजेशन 100 करोड़ हो जाता है तब वो अपने आप को अनाउंस करते हैं। और कई बार गवर्नमेंट खुद इनको क्या करती है, जो उनकी एजेंसी है गवर्नमेंट की, ठीक है, national investment promotion and facilitation agency, ये खुद वहां पे क्या बताती है, हर एक कंपनी के लिए बताती है भैया ये अब आज के टाइम पर unicorn हो गई है और ये नहीं हुई है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का है। और ये जो इस वक्त unicorn है, इनकी जो टोटल वैल्यूएशन है वो 341 बिलियन है। सोच रहे हो कितना बड़ा अमाउंट है। और ये बहुत बड़ी संख्या में लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी देते हैं। अभी आप लोगों ने देखा होगा कि जब लोगों को निकाला गया तो कितना बड़ा डिजास्टर चेंज हमको देखने को मिला कि सडनली हमको रियलाइज हो गया इकोनॉमी में कि यार कहीं ना कहीं अनएम्प्लॉयमेंट का असर आ रहा है प्राइवेट सेक्टर में, है ना। तो ये चीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें से कुछ जो है नाम वो मैं आपको बताता हूँ। लेंस कार्ड अभी हम लोग बात कर ही रहे थे, ठीक है। कार्ड क्रेड है, ठीक है, क्रेडिट कार्ड की कंपनी है, मीशो है, शॉपिंग वाली है, ठीक है, फार्मा इजी है, ठीक है, फिर लीशियस है जो चिकन और खाने पीने का सामान, ग्रोफर्स है, ग्रोफर्स का नाम तो खैर अभी ये तो एक अलग डिस्कशन का टॉपिक है। ब्लिंकिट हो गया है, क्या हो गया, ब्लिंकिट नाम हो गया इसका, ठीक है। तो अब ये नाम क्यों चेंज हुआ है, इसको अभी रिसेंटली जोमेटो ने एक्वायर किया एंड then उसका नाम क्या कर दिया, चेंज करके ब्लिंकिट कर दिया, ठीक है। और बहुत ज्यादा मैसिव लॉस में चल रही थी ये कंपनी। अब एक लॉस मेकिंग कंपनी जोमेटो खुद एक लॉस मेकिंग दूसरी कंपनी को क्या कर रही है, एक्वायर कर रही है। सोचो कितनी अजीबोगरीब कंडीशन है, है ना। चलो अब यहाँ पे जरा बात कर लेते हैं। यहाँ पर मैं एक छोटा सा एक स्ट्रक्चर दे रहा हूँ, बाकी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट रेवेन्यू स्ट्रक्चर से हम लोगों को इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। मैं सिर्फ इतना बताऊंगा कि जीएस जो हमारा जीडीपी है उसमें कितना कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। 2012 में अगर देखें तो 1.8 और 2022 में देखें ठीक 10 साल में कितना 2x अंतर आ चुका है यहाँ पर, देखिए, है ना। हम लोग जीडीपी को देखते हैं, बाकी चीजों को हम लोग अभी फिलहाल छोड़ देते हैं, ठीक है। दूसरी चीज एक और डिजिटल ट्रांजैक्शन को भी आप लोग यहाँ पे देख लीजिए। डिजिटल ट्रांजैक्शन 2012 में जो था वो 6.2 था और अब 10 सालों के अंदर अंदर ये कितना हो गया, 4x हो चुका है, 22.2। बहुत बड़ा नंबर है ये, ध्यान रखिएगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, मजेदार चीज, ठीक है। हम लोगों को 2025 का, मैंने अभी जब बोला कि 2025 का भी हम लोग अभी से सोच रहे हैं कि भाई क्या प्रोजेक्शन हो सकती है, कितना हम लोग शुरू कर सकते हैं, कितने startup हमारे सामने आएंगे, ये सारी चीजें अगर देखें तो अराउंड 1 लाख स्टार्टअप्स तक का टारगेट है कि 1 लाख तक का ये startup, 1 लाख startup इंडिया में स्टैब्लिश हो चुके होंगे उस टाइम तक, ठीक है, जिनमें से 150 से ज्यादा unicorn होंगे, ठीक है। 3.25 मिलियन पीपल्स को ये लोग जॉब दे रहे होंगे, ठीक है। सोचो मतलब 3.25 मिलियन लोगों को ये लोग जॉब दे रहे होंगे उस टाइम पर, ठीक है। 100 बिलियन की ये इकोनॉमी जनरेट कर रहे होंगे, एक इन्वेस्टमेंट जनरेट कर रहे होंगे यहाँ पर, और इंडिया चाइना को पछाड़ कर सेकंड नंबर पर आ जाएगा। इस वक्त ये जो आने वाला समय है ये इंडिया का है, और मैं तो कहूंगा भाई सरकारी नौकरी की नो डाउट तैयारी करना कोई बुरी बात नहीं है, करो, बिल्कुल करो, बट इसके साथ साथ अपने पास एक टारगेट और रखो कि अगर कभी आने वाले कुछ सालों में अगर सौ नौकरी नहीं मिलती है तो भाई मैं अपना एक छोटा सा startup डालूंगा, मैं खुद 3-4 लोगों को क्या करूंगा, एम्प्लॉयमेंट दे दूंगा। तो ये चीज आपके अंदर होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। खुदा ना खास्ता कभी ये दिन देखना पड़े कि नौकरी ना मिले, परंतु फिर भी मतलब चलिए। तो फाइनली अभी जो टॉप 2022 की लिस्ट में जो top startups हैं वो कौन कौन से हैं, क्रेड, अपग्रेड, ठीक है, ग्रो, ठीक है, जेप्टो, जेप्टो डिलीवरी का है, ग्रो इन्वेस्टमेंट वाला है आपका, SIP, mutual fund, share market, upgrade जो है वो एक तरह का क्लासेस प्रोवाइड करवाता है, क्रेड आपका क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड है, ठीक है, स्काई रूट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये स्पेस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, ठीक है, एमबीए चाय वाला ये तो बहुत फेमस है, ठीक है, स्पिनिंग, ठीक है, then good glam group, ठीक है, ग्रोथ स्कूल, ये ग्रोथ स्कूल एक्चुअल में ग्रो वालों से ही रिलेटेड है, एक ब्लू स्मार्ट है, ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हैं कैब सर्विसेज का, जिसमें ये लोग सिर्फ और सिर्फ कौन सी कैब को यूज करते हैं, कौन सी गाड़ियों को यूज करते हैं, जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल होते हैं, ताकि ये प्रॉफिट में रह सके। अदरवाइज पेट्रोल डीजल आपको पता है महंगा होता रहता है, सीएनजी महंगी होती रहती है, बट इलेक्ट्रिक व्हीकल क्या लंबे टाइम तक अभी कुछ ऐसा इंपैक्ट पड़ेगा नहीं, और वो लोग आसानी से क्या कर लेते हैं, ट्रैक कर लेते हैं कि कितनी दूरी तक हमको किस पर्सन को छोड़ना है, ठीक है। तो सिटी टू सिटी ट्रैवल करने के लिए बहुत अच्छा एक इकोसिस्टम इन्होंने डेवलप कर रखा है। देन शेयर चैट ये सभी लोगों के मोबाइल में होगा। फिर एक डिटो इंश्योरेंस सर्विस है, सिंपल है, ठीक है। रैपिडो है, क्लास प्लस है, क्लास प्लस में आप में से कई लोगों ने क्लासेस ली होंगी, ठीक है। पार्क प्लस है, ठीक है, ब्लिस क्लब है, डील शेयर है, अल्ट्रा ह्यूमन है एंड लिविंग फूड है। और इस तरीके के बहुत सारे startup हैं जो यहाँ पर हमारे सामने हैं। मैं सारे स्टार्टअप्स की लिस्ट नहीं रख सकता, इसलिए मैंने सिर्फ और सिर्फ केवल top 20 startup को आपके सामने यहाँ पर रखा है। आने वाला दिन, आने वाले जमाना कौन सा है, ये सबको पता चल चुका है, तो तैयारी अभी से कर लो। अब फाइनली यहाँ पर जानते हैं ये जो सारी की सारी समस्याएं आखिर इनसे गवर्नमेंट कैसे डील कर रही है, गवर्नमेंट startup कल्चर के लिए क्या कर रही है। क्योंकि इतने टाइम से अगर हम लोग गवर्नमेंट को देखें, गवर्नमेंट ने कभी इतना startup के लिए नहीं किया जितना आप कर रही है, क्योंकि गवर्नमेंट को पता है कि भैया हम कुछ भी कर लें, इतनी सरकारी नौकरियां तो कभी नहीं ला सकते, है ना, ये सबको पता है। और आप भी कहीं ना कहीं ये दिल से जानते हो कि कुछ भी हो जाए हम इतनी सरकारी नौकरियां पैदा नहीं कर सकते कि हजारों करोड़ों सरकारी नौकरियां आ जाएं और सबको भर्ती कर लिया जाए, ऐसा नहीं हो सकता, ये कड़वा सच है, ठीक। तो हमको यहाँ पे जानना पड़ेगा कि भैया आखिर गवर्नमेंट ऐसा क्या कर रही है हमारे लिए कि हम लोग यहाँ पर कभी अगर इन फ्यूचर में startup करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं। तो एक मुद्रा स्कीम है जो गवर्नमेंट लेकर आती है, जिसके थ्रू वो यहाँ पर क्या करती है, फंड्स प्रोवाइड करवाती है। फिर एक सेतु है, self employment and talent utilization. आपके अंदर कोई टैलेंट है, आपके अंदर कोई स्किल है, उस स्किल का यूज करके आप क्या कर सकते हो, गवर्नमेंट से थोड़ा बहुत बेनिफिट ले सकते हो पैसे का, एंड देन उससे अपना एक छोटा मोटा startup शुरू कर सकते हो, ठीक है। देन इसके अलावा एक ई बिज पोर्टल है, जिसमें क्या डिफरेंट डिफरेंट जो लाइसेंस होते हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट रेगुलेशंस होते हैं, ठीक है, परमिशंस होती हैं, उनको इजीली प्रोवाइड करवाने का काम करते हैं ई बिज पोर्टल, ठीक है। देन इसके बाद एक और आता है गवर्नमेंट का जो होता है क्या, क्रेडिट गारंटी फंड। ये जो फंड है ये एक्चुअल में हमारा माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, जो हमारा एमएसएमई सेक्टर है, जो हमारी एमएसएमई मंत्रालय है हमारा, उसके द्वारा यहाँ पर क्या किया जाता है, जो भी स्टार्टअप्स होते हैं, छोटे स्टार्टअप्स होते हैं, उनको यहाँ पर बेनिफिट प्रोवाइड करवाया जाता है, जो कि स्मॉल सेक्टर से रिलेटेड है या फिर मीडियम सेक्टर से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात करें fund to fund, fund of fund startup, ये क्या है? तो यहाँ पर करीबन सिडबी के द्वारा, किसके द्वारा, सिडबी के द्वारा अराउंड टेन थाउजेंड रुपीज जो होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट स्टार्टअप्स को और डिफरेंट डिफरेंट उनके एक्शन प्लान के हिसाब से दिए जाते हैं। फॉर एग्जांपल किसी startup ने बोला कि हम आ, ये जो प्रोडक्शन कर रहे हैं ये मार्केट में लॉन्च करेंगे, तो उन्होंने बोला ठीक है आप लॉन्च करो, पहला स्टेज है कि आप अपना सेटअप स्टैब्लिश करोगे तो इसके लिए हम आपको पांच लाख रुपए देंगे, ठीक है। फिर दूसरी बात, जब आपका प्रोडक्ट तैयार हो जाएगा, आप उसे मार्केट में लॉन्च करोगे, स्टेप बी, तब हम आपको क्या पांच लाख रुपए या दस लाख रुपए हम आपको और देंगे। अब पूरी फंडिंग क्या हो गई, कंपनी की पूरी फंडिंग हो गई मान लो बीस लाख रुपए की। पांच लाख पहले दे दिए स्टार्ट सेटअप डालने के लिए कि इतना आप डालो और इतना हम अपनी तरफ से दे रहे हैं, सिडबी देगी अपनी तरफ से, ठीक है। फिर उसके बाद क्या किया, जब सब कुछ हो गया तो उसके बाद दस लाख रुपए और दे दिए, फिर उसके बाद पांच लाख रुपए और दे दिए। फिर उसके बाद क्या है, सिडबी अब चेक करेगा कि भाई कैसा आप चला रहे हो, क्या कर रहे हो। फिर उसके बाद अगर जरूरत पड़ेगी तो आपको सपोर्ट करेगा सिडबी और, ठीक है। नहीं तो आप अगर अच्छे लेवल पर आ गए तो आप किसी और कंपनी से भी ले सकते हो फंडिंग। तो इस तरीके से यहाँ पे फंड ऑफ फंड एक startup सर्विस है जो यहाँ पर सिडबी के द्वारा प्रोवाइड करवाई जाती है, ठीक है, अर्बन रीजन के लिए, शहरों, शहरी क्षेत्रों के लिए। फिर है कहता है टैक्स ऑप्स। अब ये क्या होता है, यहाँ पर जो डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारे टैक्सेस होते हैं, नो डाउट आप कोई कंपनी कोई इंडस्ट्री अगर स्टैब्लिश करते हो तो आपको बहुत सारे टैक्स देने पड़ते हैं। इन सारे टैक्सेस से बचने का शुरुआती तरीका है ये एक तरह से। शुरुआत के तीन साल जो भी नए startup होते हैं वो क्या करते हैं अपने, क्योंकि नो डाउट अगर इतने मैसिव टैक्स लगेंगे तो फिर वो कैसे प्रॉफिट जनरेट करेंगे, उनको प्रोत्साहन कैसे मिलेगा कि यार अपनी कंपनी चलाएं। तो शुरुआत में जो भी उनके ड्रॉबैक्स होते हैं, जो भी समस्याएं आती हैं, उनसे लड़ने में सरकार एक तरह से हेल्प ये भी करती है कि आप अभी फिलहाल टैक्सेस मत दीजिए हमको, बट आपको क्या करना पड़ेगा, हमें मैट देना पड़ेगा। मैट क्या है, यह है मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्सेस। क्या, मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्सेस। ये मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्सेस आपको हमको देने पड़ेंगे ताकि आपके ऊपर भी एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी रहे कि भैया मैं टैक्स दे रहा हूं तो एटलीस्ट मैं काम भी करूं, मैं प्रॉफिट भी जनरेट करूं। बहुत ज्यादा जो हैवी टैक्सेस होते हैं, ठीक है, उनसे काफी हद तक छूट मिल जाती है। जैसे जीएसटी कई बार देना होता है, तो अगर आप startup हो तो आपको शुरुआती समय में उतने हैवी टैक्सेस नहीं देने पड़ते। तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट क्या करती है, काफी हद तक स्टार्टअप्स को सपोर्ट करती है कि भाई चलो आप लोग किसी भी तरीके से चलाओ और लोगों को एम्प्लॉयमेंट दो, ठीक है, हम आपको सपोर्ट करेंगे। तो ये सारी चीजें थी जो आपको यहाँ पे समझ में आनी चाहिए। करंट का टॉपिक था, मैंने आपको बता दिया, और ये आई होप ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। अगर प्लीज पसंद आए तो आप मुझे बताना जरूर, क्या कमी रह गई वो भी बताओ, और प्लीज वीडियो को लाइक करो, कमेंट करके बताओ, और अगर आपको किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो प्लीज आप वो भी बताओ, एंड वीडियो को शेयर करो अपने भाई बहनों के साथ, दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, सब जगह। और प्लीज सब्सक्राइब करो ताकि आपका छोटा सा प्यार हमको मिल सके, फीस नहीं, छोटा सा प्यार मिल सके और हम भी आगे बढ़ सकें आपके साथ। तो फिलहाल अभी इस वीडियो में मुझे दीजिए विदा, अगले वीडियो में फिर मिलूंगा। थैंक यू सो मच, जय हिंद।